बीते दशक से बनारस के काष्ठ कलाकारी को एक नई पहचान मिली है और अब इसमें एक नई कड़ी जुड़ने जा रही है। 26 जनवरी के ठीक पहले भारत सरकार द्वारा पद्म सम्मानों की सूची जारी की गई है, जिसमें बनारस के भी अनेक कलाकार हैं। इसमें एक नाम है गोदावरी सिंह जी का, जो लगभग कई दशक से काष्ठ कलाकारी में अपना योगदान दे रहे हैं। हम उनके घर पर पहुंचे हैं। ये देखिए, उनके द्वारा बनाई गई जो ये काष्ठ कलाकारी है, काष्ठ कलाकारी है वो आपके सामने है। इसके अलावा एक तस्वीर भी है, प्रधानमंत्री मोदी उसमें मौजूद हैं, लक्ष्मीकांत वाजपेयी हैं और गोदावरी सिंह जी हैं। अभी शारीरिक स्वास्थ्य की वजह से वह आराम कर रहे हैं। हम कुछ उनके परिवार के जो सदस्य हैं उनसे हम बात करेंगे। उनके बेटे हैं, उनकी बेटी हैं। पद्म पद्मश्री सम्मान से नवाजा जाएगा आपके पिताजी को, कितनी खुशी है?
इससे बहुत खुशी है। रात भर जो सभी लोग उसमें मग्न था, कोई सोया नहीं जब से सुना है।
जी जी
दिन में भी करीब करीब चार पांच मीडिया वाले आए थे, सभी ने बाइक लिया और कर।
जी जी। ये आ, आ, काष्ठ कलाकारी की बात कर ली जाए तो इसके बारे में जरा बताइए, ये कौन सा हुनर होता है, ये बाकी कलाकारियों से कैसे अलग होता है?
ये हाथ से ही बनाया जाता है, हैंड हाथ से पेंट होगा, हाथ से टर्निंग होगा। इसमें मशीन का बहुत कम यूज होता है। कोई जैसे कि ये है, इसमें मशीन का हुआ, ये हाथ का टोटल है।
जी।
इसमें बारीकी है, पेंट में है, डिजाइन में है।
अच्छा, आज लगता है आपको कि बीते दशकों से इसको एक नई पहचान मिली है? पहले की बात कर ली जाए तो पहले इससे बनाई हुई वस्तुओं को हमने देखा कुछ समय पहले राम दरबार से जुड़ी हुई या राम मंदिर से जुड़ी हुई अनेक कलाकृतियों को तैयार किया गया था बनारस के कलाकारों द्वारा। अब इसमें एक नई एक ऊंचाई मिली है, नई कड़ी जुड़ी है, आपको लगता है?
जी, इसमें नई ऊंचाई तो मिली है, आगे से और भी बढ़िया काम होगा इसमें कि और भी कारीगर लगेंगे, जितने नए लोग हैं वो जुड़ेंगे। जी I tag आज से करीब करीब दो साल तीन साल पहले हुआ है।
हम्म, ये भी बड़ी उपलब्धि है।
इससे हाँ, इधर प्रधानमंत्री ने ज़्यादा ध्यान दिया है इस समूह के लिए।
चलिए, उनकी बेटी हम उनसे बात करेंगे। चेहरे की मुस्कान बता रही है कि पिताजी की इस उपलब्धि पर काफी आप खुश हैं और लगातार बधाई देने वालों का भी तांता लग रहा है, मिठाइयां आप खिला रही थी, कितनी खुशी है?
बहुत खुशी है मेरे पापा संघर्ष करते हुए इतने आगे निकल गए। वो दूसरों का हम हमेशा सेवा किए हैं, कभी अपने लिए नहीं सोचे, दूसरों के लिए ही किए हैं कि मेरे कारीगर कैसे हैं, कारीगर के बच्चे कैसे हैं, उन लोग के लिए उनकी अच्छा काम काम हुआ है।
हम्म, सही बात है। देखिए, पहले की बात कर ली जाए तो पहले ऐसे नाम कम देखने को मिलते थे। क्या आपको लगता है कि नहीं, अगर ऐसे कलाकारों को अगर ऐसा बड़ा सम्मान, देश का बड़ा सम्मान दिया जाता है तो उससे आगे आने वाले पीढ़ियों को भी एक प्रेरणा मिलेगी?
नहीं, ऐसी बात तो नहीं है। पापा मेरे इतने अच्छे हैं कि वो अपने कारीगरों के लिए कहाँ कहाँ नहीं गए कि मेरे कारीगर अच्छे से अपनी बीवी बच्चों को देखे, वो अपना ध्यान न दे के दूसरों के प्रति समाज सेवा बहुत किए हैं।
तो परिवार में खुशी है, गोदावरी सिंह जी को पद्मश्री सम्मान से नवाजा जाएगा। इसके अलावा बनारस के ही रहने वाले संगीत घराने के भी जुड़े सुरेंद्र मोहन मिश्रा जी को भी पद्मश्री सम्मान दिया जा रहा है। एबीपी लाइव के लिए निशांत चतुर्वेदी, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।